ये गाइस वेलकम बैक, वेलकम बैक तु माई चानल दाथ स्पाल अगल और मैं हूँ कांशा तो गाइस आज की वीडियो एक कमपैरीजन वीडियो है जिसमें मैं कमपैर करने वाली हूँ मामा आर्थ के न्यूली लाँच आर्गन शामपू की वाल स्किन साइंज के ACV शामपू के साथ तो गाइस मामा आर्थ का जो न्यूली लाँच आर्गन शामपू है उसे मैंने यूज कर लिया था उसकी separate review video भी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी और यह comparison की मेरे पास काफी time से request आ रही थी और surprisingly Wow Skin Science का जो ACV shampoo है वो मैंने कभी use नहीं किया तो जब आपकी request मेरे पास आने शुरू हुई उसके बाद मैंने इसे order किया उसके बाद मेरे पास ही आया उसके बाद मैंने इसे use किया और finally आज मैं यह comparison आप लोगों के लिए ले के आई हूँ तो guys इस video में मैं इन दोनों ही product के बीच में क्या के similarities हैं क्या के differences हैं और मेरा personal experience इन दोनों ही product के साथ कैसार आया है यह सब आप लोगों के साथ share करने वाली हूँ तो start करते हैं इन दोनों ही product की similarities से तो guys दोनों ही pump type के packaging में आते हैं दोनों ही natural ingredients से बने होते हैं quality free है और इसमें आपको harmful chemical जैसे कि parabene या फिल्स sulfates नहीं मिलते हैं असलस free होते हैं इसके साथ quality free है and 100% vegan है अब बात कर लेते हैं differences की mama earth की आपको 250 ml की quantity मिलती है 349 रुपीज में इसके साथ साथ आपको और बीज़ पे कुछ कुछ offer मिल सकते हैं अगर हम wow skin science की बात करें तो इसके आपको 300 ml की quantity I guess इसमें अभी आपको 200 ml की quantity वाली tube packaging भी मिल जाएगी आपको Amazon पे या फिर इनकी official site पे हमेशा इस पे offer मिल सकते हैं यह दो साल इसकी भी shelf life है दोनों ही पैसे तो pom type की packaging में आते हैं लेकिन wow skin science के साथ आपको ऐसा एक outer box भी मिलता है जबकि mama earth के साथ ऐसा कोई outer box आपको नहीं मिल रहा है wow skin science का जो apple cider vinegar shampoo है वो आपको natural DHT blocker के साथ मिल रहा है मैं आपको बताना चाहूंगी DHT एक hormonal condition है hormone है जो actually में responsible होते हैं आपके गंजेपन के और जो आपको hair loss होता है उसके तो इसमें आपको natural DHT blocker मिल रहा है इसके key ingredient में शामिल है pro vitamin B5 apple cider vinegar और जिसका apple cider vinegar है वो 100% natural and raw form में उन्होंने डाला है इसके साथ साथ smith sweet almond oil है and argan oil है apple cider vinegar आपको पता है बहुत ही ancient time से हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा beneficial रहा है ये acidic होता है nature में इसलिए आपके dandruff पे काम करता है इसके साथ soft और strong आपके बालों को बनाता है इवन आप ACV को DIY conditioning की तरह भी यूज कर सकते है आप dilute ACV को conditioner की जगह यूज कर सकते है आगन oil की बात की जाया तो इसमें आपको essential fatty acid मिलते है और इसके साथ साथ ये rich in antioxidant and vitamin E होता है इसमें आपको pro vitamin B5 मिल रहा है जो की boost करता है आपके बालों के hydration को और इसके साथ साथ आपके बालों को strong बनाता है और इसमें sweet almond oil मिल रहा है जो की natural जो आपके बालों का moisture होता है उसे retain रहता है मामा अर्थ की बात की जाये तो इसके की ingredient में शामिल है आगन oil, vitamin E and ACV आपको इन तीनों ही चीज़े जो तीन ingredient है यह सारे के सारे आपको पता है वाउस्किन साइंस में भी है जिनके मैं अल्रड़ी बता चुकी हूँ तो गाइस अब बात कर लेते हैं इनके claims की तो वाउस्किन साइंस ACV क्लेम कर रहा है आपके बालों की natural shine को restore करेगा और split ends पे काम करेगा इसके साइसाथ आपके hair loss में भी यह फाइद मन भी है तो यह हो गए इन दोनों के claims and key ingredient की ingredient आप देख सकते हैं जो मामा आर्ट के key ingredient है वो वाउ के key ingredient का एक subset है अब बात कर लेते हैं मेरे personal experience की मेरे personal experience इन दोनों ही shampoo के साथ काफी ज्यादा अच्छा रहा है अगर hair fall की बात की जाए तो मुझे बहुत severe hair fall फिलहाल नहीं है और इन दोनों ही shampoo के बात मुझे कोई भी extra hair fall देखने के लिए नहीं मिला है अगर इनके claims की बात की जाए तो guys मेरे बाल बहुत बहुत ज़्यादा freezy है और mama earth काफी हद तक आपके freeze को control रगता है जो अच्छी बात मुझे wow skin science में लगी और जो mama earth में नहीं है वो यह है कि आपके बालों को wow skin science वाला जो shampoo बहुत ज़्यादा soft और shiny बना देता है कंसिस्टेंसी की बात की जाए तो mama earth की जो consistency है वो थोड़ी सी ठिक gel में आता यह transparent है जबकि wow skin science वाला जो है उसी consistency थोड़ी सी running है mama earth आपको थोड़ा सा ज़्यादा यूज करना पड़ेगा दोनों ही sulfate free shampoo है दोनों ही leather come form करते हैं और दोनों को ही आपको थोड़ा सा ज़्यादा quantity में use करना पड़ेगा दोनों ही एक ही बार में आपके oil, dirt वगेरा को सब को निकाल देंगे ऐसा नहीं आपको दो तीन बार shampoo करने की जुरत पड़े लेकिन जैसी कि मैंने आपको बताया दोनों ही बहुत ज़्यादा mild है तो इसलिए दोनों को ही आपको थोड़ा सा ज़्यादा लेना पड़ेगा मामा अर्थ के साथ आपको थोड़ी सी एक बात का यह ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा थिक consistency में आता है और जब इस shampoo को आप डाइलूट करते हो तो हो सकता है यह shampoo जो है वह आपके मग की नीचे बैट जाए बेस में बैट जाए तो इसलिए आपको थोड़ा सा ध्या और मेरा personal experience और मुझे लगता है यह video आपके लिए काफी जादा helpful रही होगी so yeah that's all for today's video see you bye bye